हेलो दोस्तों आपकी इंफोर्मेशन के लिए बता दूँ कि टिकेट्स ओपन हुए थे अभी भी ओपन है फॉर आइसी सी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 जो कि इंडिया में हो रहा है और मैं बहुत एक्साइटेट था कि मैं इंडिया का मैच देखूंगा एट लीस्ट तो मैंने इ देख पाऊंगा लेकिन आप जैसे के जानते हैं कि इंडिया की पब्लिक मदब इट्स लाइक कि सब लोग एक बार महीं आ गए और एक तरीके से पूरी साइट हैंग हो गई पुरी तरीके से और किसी के पास कोई जवाब नहीं था और पीन गंटे बाद जब साइट खुली तो हमें सिर्फ चुनिंदा मैचों की टिकेट्स अवेलेबल हैं अभी करेंट्ली अभी अगर आप जाएंगे तो आप देख पाएंगे कुछ ही जैसे के ऑस्टेलिया साउथ अफरीका की टिकेट अवलेबल है लगनाओ में आप जैसे के देख सकते हैं यह सारी सोल्ड आउ कि अगलाफ यह सब्कृत के लिएंगेः लगनाओ में टिकेट्स अवलेबल हैं बट यह काफी दूर हैं ऐर मैं ट्रेविल नहीं कर सकता मैं दिल्जी तक तो जा सकता थे लगे मैं दिल्ली ते बहार नहीं यह सकता तो मैं देख रहा हूं जो भी हमारे आसपास है लखनाओ है दिल्ली है mostly tickets sold out हो चुके हैं already within three hours three to four hours of going live और सोचा बंगलादेश का देखता हूं तो बंगलादेश का जब देखा तो उसमें भी बंगलादेश श्री लंका available है अब अगर इंडिया में मैच हो रहा है और हम इंडिया को ही देखने ना जाएं तो क्या फायदा बताइए बाकि अगर आप चाहें अगर आप cricket enthusiast हैं इतने ज्यादा कि आप कोई इंडिया में रहके किसी दो टीम का वाल्ड को मैच देखना चाहते हैं तो आप बिलकुल बुक कर सकते हैं अभी भी कुछ टिकेट्स हैं आप बिलकुल बुक करिए यह जैसे कि आप देख सकते हैं कि यह हमारा ग्राउंड है और ग्राउं कि यह मतलब लोग पागल हो रहे हैं बिलकुल की वर्ल्ड कप वर्ल्ड कप में वर्ल्ड कप के लिए अभी भी मतलब कितना ही इंडियन टीम हार जाए लेकिन क्रिकेट का जुनून हमारे देश में अभी भी बरकरार रहेगा अब मैं आपको बुक करने का एक प्रोसीजर ब मतलब ठीक ठीक है कीमत आज के हसाब से आई पिल के कमपेर इजन में ठीक ठाक है यहां देखिए आप अपनी अगर होम डिलिवरी करा सकते हैं टिकेट की आपको अपना होम का पिन कोट डालना है अपना नाम डालना है एड्रस डालना है आपको घर पे चाहिए आफिस में च झाल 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 झाल